अपने पैरों के नीचे की जमीन को महसूस करिए, यही मकसद है बर्लिन में लगी डाउन टू अर्थ एग्जीबिशन का। ये ऐसी कला है जिसे आप स्पर्श कर सकते हैं। ये मिट्टी असली है और बर्लिन की सड़कों से जमा की गई है और दीवार पर है अंटार्कटिका। और यहाँ पानी के नीचे ली गई पहली चंद तस्वीरों में से कुछ। फोकस पृथ्वी और उसकी जलवायु पर है, वो भी गैलरी की चमकीली लाइटों को जलाए बिना।
In der Praxis ist vollkommen neu, dass wir hier auf Strom verzichten.
नई बात यह है कि हम बिल्कुल बिजली इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं।
Das Licht ist einfach das Licht, das durch die Fenster fällt.
जो भी रोशनी है वो खिड़की से आ रही है।
Wir zeigen keine Filme, es gibt keine Lautsprecher.
हम कोई फिल्म नहीं दिखा रहे हैं, कोई लाउडस्पीकर नहीं है।
Wir ändern das ganze System, in dem normalerweise der Kunstbetrieb funktioniert, für ein paar Wochen mit diesem Projekt.
कुछ हफ्तों के लिए इस प्रोजेक्ट के साथ हम उस पूरे सिस्टम को बदल रहे हैं जिसके तहत कला की दुनिया काम करती है।
Und das merkt man daran, dass wir keine Flugreisen gemacht haben.
हम विमानों से कहीं नहीं गए। जो भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं सस्टेनेबल तरीके से कर रहे हैं।
Wir haben alles, was wir verwenden, nachhaltig verwendet.
Thomas ओबरएंडर इस शो के क्यूरेटरों में से एक हैं। वो लेखक हैं और थिएटर में भी खूब सक्रिय हैं। साथ ही वो बर्लिन के कला महोत्सव के निदेशक भी हैं, जो कई तरह के कला आयोजन कराता है, जैसे कि ये प्रोजेक्ट प्रकृति के विभिन्न रूपों को पेश करता है, उसके लिए मौजूद खतरों को भी दिखाता है और ये भी बताता है कि इस तबाही में हम इंसानों की कितनी भूमिका है। मैड्रिड के थिसेन बोर्नेमिस्सा म्यूजियम में एक अस्थायी प्रदर्शनी चल रही है, जो इन सवालों पर केंद्रित है कि इंसानी गतिविधियां प्रकृति और खासकर महासागरों को कैसे प्रभावित कर रही हैं।
It's almost going into subaquatic world, and through that lens you can
ये लगभग जलीय दुनिया में जाने जैसा है, जहां आप सोचते हैं या फिर सोचने की शुरुआत करते हैं कि सागरों के सामने मौजूद मुख्य मुद्दे कौन से हैं।
think or start thinking about what are the main issues the ocean is facing.
आप प्रजातियों के बारे में सोच सकते हैं, आप वेल की तरह सोच सकते हैं।
You can think about the species, you can think like the whale, the sound we are listening, no?
जो आवाज़ अभी हम सुन रहे हैं, ये वेल की आवाज़ है।
That's a whale.
John Jonas की प्रदर्शनी का नाम है मूविंग ऑफ the land 2। इस स्थायी प्रदर्शनी में 19वीं सदी की पेंटिंग भी हैं, जिन्हें प्रकृति के विनाश की आलोचना के तौर पर देखा जा सकता है।
Art has never been silent, and artists have always denounced through their works situation of discrimination, social injustice, and all these kind of problems.
कला कभी खामोश नहीं रही है और कलाकारों ने अपने काम के जरिए भेदभाव, सामाजिक अन्याय और इस तरह की समस्याओं की आलोचना की है।
कला में पर्यावरणीय चिंतन की लंबी परंपरा को यहाँ दर्शाया गया है। मूविंग ऑफ the land पूरी दुनिया को जोड़ने वाली प्रवृत्तियों को दिखाती है।
Climate change is very much connected with the Amazon tribes, with indigenous people, but also with overfishing, with poverty in India, because in the end it's all part of a very same system.
जलवायु परिवर्तन अमेज़न के आदिवासियों, मूल निवासियों से पूरी तरह जुड़ा है और साथ ही ये अंधाधुंध मछली पकड़ने या फिर भारत में गरीबी से भी जुड़ा है। आखिर में सब तो एक ही व्यवस्था का हिस्सा है।
बर्लिन के शो में आने वाले लोग एक वर्कशॉप में भी हिस्सा ले सकते हैं, जो इस प्रोजेक्ट के बुनियादी उद्देश्यों के बारे में है।
Ja, bin auch total gespannt, wie das Museum die Ausstellung umgesetzt hat, auch dieses Unplugged-Thema ohne künstliches Licht und Klimaanlagen etc.
मैं यह देखकर बहुत ही रोमांचित हूँ कि म्यूजियम ने यह प्रदर्शनी किस तरह लगाई है। यहाँ न कृत्रिम रोशनी है और न ही एयर conditioning. मुझे लगता है कि यह अहम है।
Finde ich super wichtig.
इस वर्कशॉप में लकड़ी का काम भी हो रहा है।
Eine gewölbte Seite, genau, mit der glatten Seite jetzt runter.
यहाँ आने वाले दर्शक भी हाथ आजमा सकते हैं। बिजली से चलने वाला कोई औजार यहाँ नहीं चाहिए।
Vor 100 Jahren alles mit der Hand gemacht haben und ohne elektrische Werkzeuge und dass das auch heute noch geht.
100 साल पहले सब कुछ हाथ से होता था, बिजली से चलने वाला कोई टूल नहीं था। आज भी हम वैसा ही कर सकते हैं, ये कोई जादू नहीं है।
Dass es kein Hexenwerk oder nichts Besonderes ist.
अगर आपके पास समय हो तो आप हाथ से सब कुछ बना सकते हैं।
Wenn man die Zeit dafür hat, dann kann man das auch mit der Hand machen.
यहाँ कला के कई पहलू आपस में मिलते हैं, लेकिन एक चिंता भी है, पर्यावरण और लोगों के बारे में जारी बहस को कैसे सार्थक बनाएं।
Wir sind so ein Staubkörnchen im Universum des Problems.
समस्या विशाल है और उससे निपटने के लिए हमारा योगदान बहुत ही कम है, लेकिन बहुत से लोगों की तरह हम भी संकेत भेज रहे हैं।
Ja, aber ich glaube, dass wir eine Signalwirkung geben, gemeinsam wie viele andere. Normalerweise ist eine Öffentlichkeit, die sich schafft.
आमतौर पर किसी प्रदर्शनी में एक तरह के दर्शक आते हैं, लेकिन हम बहुत तरह के दर्शकों को आमंत्रित कर रहे हैं ताकि वे आपस में मिल सकें और एक दूसरे को मजबूत कर सकें।
Aber wir laden sehr viele Öffentlichkeiten in diese Ausstellung ein, um sich zu begegnen und sich gegenseitig zu verstärken.
ये दो प्रदर्शनियां प्रेरणा का स्रोत हो सकती हैं। हमें प्राकृतिक दुनिया के साथ अपने रिश्ते का पूरा मोल समझना होगा।